नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं फोकस Study With Abhi में। एएलपी और टेक्नीशियन का बिल्कुल फाइनल राउंड चल रहा है अब, जिनका सिलेक्शन हो गया है बिल्कुल वो फाइनल राउंड में वहाँ पे पहुँचे हुए और जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया, शॉर्ट लिस्टेड नहीं हो पाए डीबी के लिए और साइको में जो रह गए कुछ पॉइंट से कुछ नंबर के लिए, उनके लिए मेनली ये वीडियो दोनों के लिए ही है। लेकिन मोस्टली जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ वो ज़रूर इस वीडियो को देखें। और एक बात यह है कि इस वीडियो को आप थोड़ा सा स्पीड को इंक्रीज़ कर लो ताकि आपका टाइम सेव हो सके, लेकिन आपको देखना ज़रूर है क्योंकि ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट हैं जो मेरे चैनल से जुड़े हुए थे जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया है, और कई ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका सिलेक्शन हो गया है और अब वो बिल्कुल फ़तेह करना है, उनको झंडे वहाँ पे अब गाड़ने हैं। तो दोनों के लिए सबसे पहले जिनका सिलेक्शन हो गया है भाई, आपने दो साल तक मोस्टली अगर हम लोग बात कर ले तो दो साल तक आपने इस जर्नी के सफ़र में आप हमारे साथ और हम आपके साथ जुड़े हुए थे, काफ़ी मेहनत किया है आपने। अभी तो फाइनली पूरा रिजल्ट अभी नहीं बना है कि मैं कह दूं कि आपका सिलेक्शन हो, लेकिन इतने दूर तक अभी आ जाना, जिनका डीबी में शॉर्ट लिस्टेड नहीं हुआ है और जिनका सिलेक्शन डीबी के लिए भी हो गया, तो दोनों में कोई भी ऐसा आप, आप डिफरेंसेस नहीं कर सकते हो। पढ़ाई के लेवल पे स्टैंडर्ड ऑफ जो नॉलेज की होती है उस पर आप डिफरेंसेस नहीं कर सकते। यहाँ, यहाँ पे थोड़ी सी मार्क के ऊपर नीचे हुए हैं जिनके कारण कुछ स्टूडेंट नीचे रह गए, बाहर हो गए, और कुछ स्टूडेंट, क्योंकि ऐसा ही होता है, मैंने कहा भी था कि वो आपका एक मार्क्स में आपको एक लड़का जो होगा ड्राइवर बना हुआ होगा, ट्रेन चलाएगा, और एक मार्क्स के लिए जो लड़का होगा घर में फिर से बैठकर तैयारी कर रहा होगा। ये मैंने वीडियो के बनाते समय पहले भी कहा था कि वो एक मार्क्स से डिसाइड कर देगा, वो लड़का ट्रेन चला रहा होगा और एक मार्क्स में वो लड़का भी वेटिंग लिस्ट में रहेगा या फिर वो अपने घर में फिर से नेक्स्ट एग्जाम की तैयारी कर रहा होगा। तो कई सारे लोगों के साथ ऐसा भी हुआ है। और दूसरा तो नॉर्मलाइजेशन फैक्टर भी बहुत सारा इंपॉर्टेंट रोल अदा की है, तो वो तो खैर बातें हैं। तो लेकिन ऑल द बेस्ट भाई जिन्होंने दो साल तक लगड़ कर पढ़ा है और आज आपके सामने बिल्कुल सब कुछ है, तो वाकई अब आपके पास एक अलग ही जो एक मोटिवेशन लेवल होने वाला है आपके पास, एक आपके पास अच्छी जॉब, कोई जॉब तो ख़राब होती ही नहीं है सबसे पहले तो ठीक है। अब आप लोग के लिए इतनी सारी बातें हो गई है, लेकिन जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया, जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया भाई, मैं जानता हूँ आपके साथ अभी आपके साथ क्या बीत रही होगी, क्योंकि मैंने बहुत इस तरह की जो सिचुएशन है, मैंने इसी तरह से लास्ट लास्ट तक जा कर के मैंने भी बहुत, जैसे कि मैं अगर बात कर लूँ बैंक के एग्जामिनेशन मैंने भी दी थी, तो उसी प्रकार मेंस के जा कर के मेंस में सिलेक्शन नहीं हो पाता था, लिस्ट में नाम नहीं आया था। उसी प्रकार प्रीवियस जो एनटीपीसी की जो वैकेंसी थी वहाँ, तो ऐसे में आपको पता है, मुझे सबसे बड़ा दुख आपको वहाँ वो हो रहा होगा कि घर पे आप कैसे बताओगे कि आपका जो है शॉर्ट लिस्टेड नहीं हो पाया डीवी के लिए। कई सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो अभी तक आपने घर पे नहीं बताए होंगे, ठीक है। तो सबसे बड़ा जो सबसे बड़ा अगर कष्टदायी अगर वाली बात जो होती है यही होती है कि बोलना, घर पे बोलना, क्योंकि जो सच्चाई को फेस करना कि आपका सिलेक्शन नहीं हुआ, क्योंकि कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका तीस साल हो गया है और उनकी जो हो सकती है लास्ट वैकेंसी थी रेलवे में एलपी के लिए, अब शायद उन फॉर्म भी फिलअप ना कर पाएँ, क्योंकि यार हर चीज़ की एक लिमिट होती है। चलो ठीक है, एज तो फैक्टर होता है, लेकिन हर चीज़ की एक लिमिट होती है कि कितना पढ़ेगा बंदा।
चार पाँच घंटा डेली पढ़ रहे हैं, छः घंटा पढ़ रहा और एग्जामिनेशन के टाइम में दस दस घंटे लोगों ने पढ़े हैं। इक्कीस दिन साइक इक्कीस दिन तक साइको में बिल्कुल रूम बंद करके उन्होंने पढ़े हैं। तो हर चीज़ की एक लिमिट होती है। तो लेकिन यार इस बेरोज़गारी जो अभी फैली हुई है इंडिया में, इस मुद्दे, इस इस दौरान में जिन लोगों ने अभी झंडा गाड़ रखा है फाइनल राउंड तक, तो जज्बे की बात है भाई उनमें भी, और जिनका भी सिलेक्शन नहीं हुआ, क्योंकि आप भी कोई कम नहीं है उनसे। तो आपको देखिए, मैं अगर बोलूँ आपको कि यार कोई बात नहीं, नहीं सिलेक्शन हुआ, फिर से नया एग्ज़ाम है, अभी नई तैयारी में लग जाओ, ये मुझे बोलना आसान है, मैं बोल दूँगा आसान से, लेकिन मुझे पता है कि आपके अंदर क्या बीत रही होगी और इतना आसान नहीं होता है ओवरकम करना इस दौरान, इस जो अभी आप सिचुएशन को अभी झेल रहे होंगे। लेकिन फिर भी मैं आपको बताऊं कि अभी आप क्या कर सकते हो, कुछ नहीं कर सकते हो, आपके पास कुछ भी नहीं है ऐसा करने को कि आप कुछ कर दो। लेकिन आपके पास ये है कि आपके पास रेलवे ने क्या किया है, सबसे बड़ा तोहफ़ा आपको दिया है कि आपके पास एक आईना आपके पास खड़ा कर रखा है उसने। देखिए बहुत सारे जिनका डीवी में सिलेक्शन नहीं हुआ और जिनका साइको में, आपके पास बिल्कुल ये आप हो और आपके पास उन्होंने एक आईना खड़ा खड़ा कर दिया है, या फिर बोलो तो आपका ही एक जुड़वा भाई या जुड़वा बहन यहाँ पे उन्होंने बना रखा है। क्यों ऐसा बोल रहा हूँ, क्योंकि देखिए आपने इतने एग्जामिनेशन को क्रॉस किए, C B T one, C B T two में part A, part B, psycho, आपको पूरे अच्छे से पता चल गया है आपको कि आपके अंदर कहाँ पे कमियाँ हैं, मैथ्स के सेक्शन में कहाँ कमियाँ हैं, रीजनिंग। देखिए ये जो चीज़ें मैं बोल रहा हूँ, हो सकता है आपको लग रही होगी भाई ये बहुत बड़ी बातें नहीं है या छोटी मोटी बातें हैं, अभी आपका जो माइंड सेटअप होगा, क्योंकि यहाँ सिलेक्शन नहीं हो पाया मुझे पता है, लेकिन फिर भी मैं आपको जो रियलाइज़ कराने वाला, जो फैक्ट चीज़ें जो मैं बता रहा हूँ, जो मैंने किया था वही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। बैठो सोचो कि यार क्योंकि आपका जो अभी सिलेक्शन नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ, क्या अभी सोचे आप क्यों नहीं हुआ सिलेक्शन? सिलेक्शन इसीलिए नहीं हुआ ना कि आपका मार्क्स था कितना, 68 नंबर था, 66 नंबर था या फिर 65 नंबर था, और कट ऑफ मार्क कितना गया होगा, 70 नंबर कट ऑफ गया। तो ये दो नंबर, दो क्वेश्चन अगर सही कर रहे होते तो मैंने कहा था कि वो दो नंबर में एक लड़का ड्राइवर चलाएगा और दो नंबर जो नहीं बना होगा वो घर में बैठ के फिर से तैयारी करेगा, तो वो दो नंबर ही से तो वो चला रहा है ना ट्रेन को। तो यही रीज़न है। तो आपको अभी वही देखना है कि कहाँ था आपका कमजोरी, कौन से सब्जेक्ट में थी कमजोरी, मैथ्स की कौन से टॉपिक पे आपने उतना अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया है एग्जामिनेशन में, रीजनिंग में नहीं किया है, जीएस में नहीं किया या जीके में नहीं किया है। क्या अभी भी आप, क्योंकि जैसे बहुत सारे स्टूडेंट रट करके एग्जामिनेशन, क्योंकि अभी जो एग्जामिनेशन का पैटर्न बिल्कुल डायनेमिक हो रखा है, तो आपको ऐसे काम नहीं चलेगा कि कुछ भी रट करके चले जाओ। तो मेनली यार अभी मैं आपको यही बोलूँगा कि एक दो दिन का रेस्ट लो, कोशिश करो इससे बाहर आने की, हल्के फुल्के फिर से आप रिदम में आओ। कुछ जैसे कि एक दो दिन गुजरता है, घर में कोशिश करो बता देने की। मैं तो कहूँगा कि घर पे बता ही दो कि काफ़ी ज़्यादा जो आपका जो ये जो टेंशन होगा ना, काफ़ी रिलीज हो जाएगा।
अदरवाइज़ यार कितने दिनों तक जब तक नहीं बताओगे तब तक ये टेंशन बना ही रहता है। तो मैं यही कहूँगा कि आप बताने की कोशिश करो। और थोड़ा सा तो बुरा लगता है यार मुझे, जैसे बुरा भी लग रहा, बहुत लोगों के लिए बुरा लग रहा, बहुत लोगों का मैंने कमेंट पढ़ा है, कई लोगों का मेल आ रखा और कई लोगों ने खुशियाँ भी जाहिर की है, तो ठीक है। लेकिन जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ उनके लिए मुझे काफ़ी बेहद अपने दिल से दुखी हो रही है, क्योंकि मैंने भी आप लोगों के साथ जुड़ा रहा, डेढ़ दो साल जुड़े रहे हम लोग साथ में ही, तो ठीक है। और जो जिनका सिलेक्शन हुआ है भाई, क्योंकि देखिए जो सिलेक्शन हुआ वहाँ पे भी अब जैसे कि मैं अगर बात कर लूँ तो ये आपका जो है यहाँ पे पार्टी चल रही होगी, यहाँ पे आप लोग यहाँ बैठे हुए जो अभी डीबी के लिए शॉर्ट लिस्टेड हुए हैं, और अभी आप लोग जो यहाँ से छट करके वापस आ गए, तो आपको तो इस पार्टी में आपको यहाँ पे बुलाया ही नहीं गया, तो आप यहाँ से छट करके आए हो। लेकिन सोचो जो बंदा यहाँ से आएगा डीबी के लिए शॉर्ट, मतलब कुछ प्रॉब्लम होंगे या मेडिकल में कुछ फिट हो नहीं होंगे, या फिर हो सकता है वहाँ पे जब मेरिट से में कट ऑफ वहाँ पे जब वो डिस्क्वालीफाई करेंगे, तो सोचो इस फंक्शन से वापस जब वो लौट करके आ रहा होगा तो इस बंदे पे क्या गुजरेगी, इस बंदे के अंदर कितना बड़ा जिगर होगा जो इसको फेस करके वापस फिर से तैयारी में जुटेगा। जुटेगा ना, जुटेगा ही, क्यों कि नहीं, क्यों नहीं जुटेगा? ये पता है इसको बंदा को कि यहाँ तक पहुँचा है, ये कोई आसपास की बात ऐसी छोटी मोटी बात नहीं है। यहाँ पे वो कोई सब कोई नहीं पहुँचे भाई। फॉर्म चालीस लाख भराए थे, पहुँचे कितने आपके जोन से? आप जाकर देखो चार हज़ार तीन हज़ार ही लोग होंगे, इससे ज़्यादा तो नहीं होंगे, दस हज़ार मैक्सिमम होंगे इलाहाबाद में जहाँ आया। तो चालीस लाख कैंडिडेट को आपने क्रॉस करके यहाँ तक, तो ये बंदा कोई ऐसा छोटा मोटा बंदा नहीं है, आप लोग ऐसे मत लो आप लोग। तो इसी चीज़ को मैं बताना चाहता हूँ कि अपने अंदर एक फिर से उस मोटिवेशन को इंक्रीज़ करो भाई। अभी एनटीपीसी का जो है और जो लोग जेई के लिए भी एलिजिबल है, क्रॉस चेक मतलब अपने आप को क्रॉस चेक करो कहाँ कमियाँ रही है, इसको यही आपके पास इवोल्यूशन का टाइम है। इतना तो आपका सॉफ्ट टारगेट नहीं होगा कि आप अब आज फेल हो गए हैं तो अभी आप मूव अहेड नहीं कर पाओगे, दो तीन दिन लगेगा लेकिन मूव अहेड कर जाओगे, अच्छे से करोगे, क्योंकि यार अभी तो लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम आने वाली है, ठीक है। और सच बता रहा हूँ कि जिनका भी सिलेक्शन नहीं हो पाया है उनका एनटीपीसी बिल्कुल रखा हुआ है, आप बिल्कुल मन से काम कीजिएगा, मन से पढ़ाई कीजिए, क्योंकि आप अपने आप को और रेलवे को बहुत अच्छे से आपने जान रखा है, क्योंकि इतने दूर आप तो एग्जामिनेशन को आए हुए हैं, तो आपको फ़ाइट करना होगा, इस दौर में आपको लड़ना होगा। यहाँ पे जॉब उन्हीं को मिलेगी जो फाइट करेगा। और पेपर इतना डायनेमिक हो रखा है, आप अगर सीजीएल का भी पेपर देख रहे होंगे एनालिसिस, तो कितना पेपर डायनेमिक, बहुत ही चेंजेस आई है पीछे, ठीक है। पेपर का लेवल बहुत अधिक नहीं है लेकिन डायनेमिक नहीं है, बहुत सारे मतलब डायनेमिक है, वो नहीं है रिपीट हो रहे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन। तो इसलिए आपको वही करना है, मैथ रीजनिंग में जो अभी पैटर्न चल रहा है उसको फोकस कीजिएगा, ठीक है। तो बस यही है, आप अपने अंदर कोई देखिए अभी तो मोटिवेशन आपको कोई काम आने वाला ही नहीं, मुझे पता है, लेकिन कोशिश कीजिए इसको ओवरकम करने की। और बिल्कुल हम लोग जुड़े रहेंगे भाई, अच्छे से तैयारी कीजिए। जो भी डाउट होगा आप मुझे मेल कर सकते हैं, आप मेरे टेलीग्राम से जुड़े रहिए। कोई भी डाउट होगा कमेंट सेक्शन में मैं हर एक कोई को कमेंट का रिप्लाई करता हूँ, जिनकी जेन्युइन डाउट होती है, जेन्युइन जिनको प्रॉब्लम है, जिनको पर्सनल जो भी मतलब अपने लाइफ से भी प्रॉब्लम है, लाइफ में प्रॉब्लम है, जिनका सिलेक्शन नहीं हो पाया, उनको भी अगर कोई प्रॉब्लम है तो बेझिझक आप मुझे मेल कीजिए, मैं आपसे बात करूँगा। अंदर आपके अंदर वो जज्बा मैं ज़रूर कोशिश करूँगा कि आप फिर से उठ करके एग्जामिनेशन की तैयारी कर सको, ठीक है।
तो अब हम लोग बस यहीं पे एंड करते हैं वीडियो को। काफ़ी दिनों से मैं वीडियो नहीं बना पाया था क्योंकि कुछ प्रॉब्लम मेरे साथ भी थी अभी, आ, इसी कारण मैं अभी जुड़ नहीं पा रहा था का वीडियो का। और एक बात ये कि यार जितनी भी वीडियो मैंने हिस्ट्री के ऊपर लेक्चर दे रखा है, कोशिश कीजिए कि वो एक एक पॉइंट याद होनी चाहिए। अभी जो सीजीएल का पेपर आ रहा था, मतलब आया है, जो जो टॉपिक मैंने कवर किया उससे हर एक क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में आए हुए हैं। तो आप ट्रस्ट कीजिएगा, जो चीज़ें मैं दिया हूँ या दे दूँगा उस पर ट्रस्ट करना। सबसे पहली बात कि आपको ट्रस्ट करना होगा, कोई एक चीज़ पे आपको अपने अंद-, अपने आप को सेंट्रलाइज करना होगा, केंद्रित करना होगा। इधर उधर मत भागिए, बहुत सारे यूट्यूब पे चैनल है, लेकिन ये सारी बातें मैं नहीं करूँगा। मैं अभी भी कहता हूँ अपने आप को केंद्रित कीजिए, सेंट्रलाइज कीजिए एक जगह पे, ठीक है। कोई एक पे आपको विश्वास करना ही पड़ेगा, अदरवाइज़ अगर आप विश्वास नहीं करोगे तो आप जैसे भगवान को भी क्या पत्थर को पे आप विश्वास करते हो, वो पत्थर को ही तो भगवान मानते हो, विश्वास ही आप है जो आपको उस बताता है कि वो भगवान है, ठीक है। चलिए ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। जो भी डाउट है या फिर कोई भी दिक्कत हो आप मुझे बिल्कुल संपर्क कर सकते हैं, ठीक है। आपका भाई बिल्कुल हमेशा रेडी है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।